अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, this is Fahad Khokhar. Recently अपने एक शॉर्ट में मैं बात करके खुद ही फंस गया कि भाई कोई निच है जो आप PowerPoint use करके जिससे पैसे कमा सकते हो। निच का नाम था पिच डेक, और तब से टिकटॉक के इनबॉक्स में, एफ बी के इनबॉक्स में और यूट्यूब की कमेंटिंग के अंदर भी लोगों ने कान खाए हैं कि ये चीज़ क्या है, हमें बता दीजिए। बिफोर गेटिंग स्टार्टेड मैं आपको बताऊं, पिच डेक एक ऐसी चीज़ है जो मैंने अपने एक स्टूडेंट को सिर्फ इसका एक हिंट दिया था और वो चंद साल पहले उससे दो से तीन हज़ार डॉलर पर मंथ कमा रहा था। आप भी कर सकते हो क्योंकि अभी भी लो कंपटीशन के अंदर है। तो मैंने इस वक्त अपवर्क अपने सामने खोला, आप देखिए पिच डेक के अंदर थर्टी सिक्स हंड्रेड लोग हैं जो कि इसको सेल कर रहे हैं, जबकि अपवर्क के ऊपर कम है कंपटीशन और फाइवर के ऊपर थोड़ा सा कंपैरेटिवली ज़्यादा है, but still it is a doable job. मैं एंड पे आप लोगों को एक प्रो टिप दूंगा जिससे आप लोगों को पता चलेगा कि इसको लो कंपटीशन किस तरह से किया जा सकता है। सो पिच डेक क्या चीज़ होती है ये जानने के लिए मैं आपको दूसरी स्लाइड पे लेके चलता हूँ। सो रादर देन this के हम इधर उधर जाते हैं, मैंने चैट जी पी टी से पूछ लिया कि पिच डेक क्या होता है, तो ये बताता है कि भाई ये PowerPoint presentation होती है जिससे आप PowerPoint के अलावा Keynote पे भी बना सकते हो, प्रेजी पर भी बना सकते हो, बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं इस काम को करने के लिए। और ये किस लिए की जाती है भाई, ताकि इसमें आप अपना बिजनेस प्लान, प्रोडक्ट और सर्विसेज को इंट्रोड्यूस कर सको, ताकि आप अपने क्लाइंट्स या इन्वेस्टर्स को दिखाकर कोई स्पेसिफिक टारगेट अचीव कर सको। वो स्पेसिफिक टारगेट क्या होता है? वो जनरली होता है फंड रेजिंग करना। कोई बिजनेस आपने स्टार्ट कर लिया है या स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को कैपिटल इन्वेस्टमेंट चाहिए, तो आप इन्वेस्टर्स को कुछ ना कुछ अपने बिजनेस में इक्विटी देकर उनसे फंड रेजिंग आप लोग करवा लेते हो। इसकी सिंपल एग्जांपल आप लोग शार्क टैंक में देखते हो या ड्रैगन्स डेन पे आप लोग देखते हो जो बी बी सी के ऊपर भी आया करता है। मोर और लेस इसका फॉर्मेट सेम ही है। अगर कुछ नहीं तो शार्क टैंक इंडिया आपने देखा होगा जिसके अंदर PowerPoint presentation तो नहीं होती, बट मोर और लेस वही सारा कंटेंट होता है जो कि एक पिच डेक के अंदर हुआ करता है। तो वो कंटेंट क्या है, तो मैं चाहूँगा कि आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगर हम कवर स्लाइड को निकाल दें तो जनरली ये बारह Slides हैं जो कि एक पिच डेक के अंदर होती हैं। वो प्रॉब्लम, सोल्यूशन, प्रोडक्ट डेमो, अब ये सब क्या है इनको मैं एक डिटेल में मैंने कहा आपको बताने के बजाय मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों को एक स्टैंडर्ड पिच डेक मैं पढ़ा ही दूं और उसकी एग्जांपल दे दूं, उसका रिसोर्स भी आप लोगों को मैं प्रोवाइड कर दूं ताकि आप लोगों को अच्छे से उस चीज़ की समझ आ जाए। तो इसके लिए मैंने जो पिच डेक आप लोगों के लिए चुना है भाई वो है एयरबीएनबी का pitch deck. Airbnb दो हज़ार आठ में लॉन्च हुई और एयरबीएनबी के बाद अगर आप लोग हिम्मत करें तो ऊबर का पिच डेक भी जाकर देखिएगा क्योंकि वो भी दो हज़ार आठ के अंदर ही लॉन्च हुई थी। These two businesses were revolutionary businesses and this is not the original version of pitch deck जो कि एयरबीएनबी ने इंट्रोड्यूस करवाया था।
The actual one was extremely boring, but this is an updated version जिसको डिज़ाइन बेहतर किया गया है। याद रखिए कि एक पिच डेक के अंदर काम सिर्फ और सिर्फ डिज़ाइनिंग का नहीं होता, आपकी रिसर्च का भी होता है, आपके वर्ड्स आप किस तरह से यूज़ करते हो, आप किस तरह से अपने बिजनेस को प्रेजेंट करते हो। तो ये वही फर्स्ट स्लाइड है जिसको हम कवर स्लाइड बोलते हैं, और मोर और लेस हर जगह पे स्लाइड्स के नाम ज़रूरी नहीं कि वही हों, इन्होंने हेडिंग्स डिफरेंट दी हो सकती हैं, मगर फॉर्मेट मोर और लेस तकरीबन तकरीबन वही होगा। तो ये कवर स्लाइड के बाद सबसे पहले एयरबीएनबी जो चीज़ प्रेजेंट करता है वो है प्रॉब्लम, कि वो प्रॉब्लम क्या सॉल्व करने जा रहे हैं। उसके अंदर वो कहते हैं भाई कि price is an important concern for customers. उसके अलावा होटल्स हैं भाई, होटल्स की अपनी एक लिमिटेशन है, वो जो शहरों से हैं वो बाहर होते हैं, उनका एक डिफरेंट कल्चर होता है, आपके लिए आसानी से बुकिंग कराना पॉसिबल नहीं है। दो हज़ार आठ की मैं बात कर रहा हूँ। अब प्रॉब्लम है, उसका सोल्यूशन ये लोग क्या लेकर आए हैं भाई कि आप अपने घर को कन्वर्ट कर लो, घर के एक पोर्शन को आप रेंट आउट कर सकते हो और आप एक साइड हसल अपनी क्रिएट कर सकते हो, और उससे आप लोग मनी सेव भी करोगे, मनी मेक भी करोगे। और अगर आप अमेरिकन हो, आपके पास चाइनीज़ आ सकते हैं, मैक्सिकन आ सकते हैं, कोई भी कल्चर आपके पास आके रह सकता है, तो कल्चरल शेयरिंग भी होगी, इससे आपका ओवरऑल आपकी जो है इकोनॉमी बेटर होगी, ठीक है। उसके बाद मार्केट वैलिडेशन है। मार्केट वैलिडेशन का ये मतलब है कि आपके मार्केट के अंदर डायरेक्ट कॉम्पिटिटर कौन से हैं। अब ऑल दो जो एयरबीएनबी है that was extremely new business on the planet, but फिर भी उसके करीब करीब जो मिलते जुलते बिजनेसेस हैं वो यही थे, काउच सर्फिंग और क्रेगलिस्ट, जिसके ऊपर लोग जाकर मैनुअली uh, लगा देते थे कि भाई I am giving my this room for rent, but there was no system जिसके तरीके कस्टमर उन होम ऑनर्स को पहुंच सकता। दरमियान में कोई इंटरमीडिएट पार्टी एक दरमियान में होती, सालिस बिलखैर, जो कि जो है ना उनकी हर चीज़ की देख रेख करता, तो कोई सिस्टम नहीं था, उस सिस्टम को इन लोगों ने बनाया। अब आगे ये सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट स्लाइड है मेरे ख्याल में, मार्केट साइज के, मार्केट का साइज है क्या और उसके अंदर से हम लोग कितना एक्वायर कर सकते हैं। तो ये कह रहे हैं भाई कि टोटली दो बिलियन की मार्केट है, उसके अंदर से पाँच सौ साठ मिलियन जो है वो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन होती है, और उसके अंदर से पंद्रह परसेंट जो है ना भाई चौरासी बिलियन वो एयरबीएनबी कहता है कि हम एक्वायर कर सकते हैं, ठीक है। तो all of their struggle will be for eighty four million की ये जो बिजनेस है इसको ये लोग मार्केट शेयर को एक्वायर कर सके, and with the passage of time वो एक्सपेक्ट करेंगे कि वो बढ़ेगा। अब उसके बाद वो अपने प्रोडक्ट का डेमो आपने देना होता है। अब ज़रूरी नहीं है कि प्रोडक्ट का डेमो स्लाइड के अंदर ही आ जाए, प्रोडक्ट का डेमो किसी वीडियो फॉर्म में भी हो सकता है। ये स्लाइड दिखाकर आपका जो प्रेजेंटर है वो प्रोडक्ट को हाथ में पकड़ के भी प्रेजेंटर को दिखा सकता है। There could be anything. अब in this case since the product was very virtual, तो they should be adding the pictures of their running website और किस तरह से एक बंदा अपना डेस्टिनेशन सेलेक्ट करके एक अच्छा जो है होम ओनर को सिलेक्ट करता है और अपना रूम बुक करता है, तो उसका डेमो यहाँ पे इन लोगों ने डेफिनेटली ये दो तीन Slides के अंदर उन्होंने दिया। उसके बाद the second most important slide of the pitch deck is business model. Business model में क्या है भाई, I to tell you the truth I could not literally grasp the nitty gritty of this slide, but इन्होंने ये कहा है कि चौरासी मिलियन की मार्केट है और एक बंदा जाता है तो तीन रातें तो ज़रूर रहता है, तो अस्सी डॉलर पर नाइट के हिसाब से जो है वो टेन परसेंट कमीशन लेंगे, तो तकरीबन चौबीस डॉलर, जिसको उन्होंने राउंड ऑफ करके पच्चीस डॉलर लिखा है। तो इस तरह से एज आई सी कम अज़ कम इनको अगर ये ten percent of the market share है तो एटलीस्ट टू बिलियन की इन्होंने सेल्स करनी होगी और उसमें से टू मिलियन ये लोग जनरेट करेंगे, टू हंड्रेड मिलियन जनरेट करेंगे by the end of two thousand eleven, यानी ये तीन साल के बाद का फिगर है। What ever जो भी आप लोगों के पास क्लाइंट आएगा फाइवर और अपवर्क पे, उसके साथ आप लोग ये चीज़ें डिस्कस करोगे, ठीक है। मोस्ट ऑफ the time वो आपको कंटेंट देगा, लेकिन अगर नहीं भी देगा तो you should be understanding all of this projection. Look at these slides, how simple they are, but they are visually extremely appealing. Okay, market adoption. अब ये कह रहे हैं कि जो पंद्रह परसेंट जो मार्केट हम लोगों ने प्रॉमिस की है वो हम एक्वायर किस तरह से करेंगे। चौरासी मिलियन डॉलर की जो मार्केट है, अब उसके लिए बताता है एयरबीएनबी कि हम इवेंट्स भाई जो है वो करवाएंगे या फिर उन इवेंट्स को अटेंड करेंगे, whatever their mean is. October fest है, सेबिट है, समर फेस्ट है, वगैरह वगैरह। फिर उन्होंने कहा कि इन तीन कंपनीज के साथ हम पार्टनरशिप कर सकते हैं because they already have the client base and maybe they will not be our direct competitors. तो गोलोको, कायक और ऑर्बिट्स, उन्होंने तीन जो हैं वो कहे कि भाई इनके साथ हम पार्टनरशिप करेंगे और क्रेग लिस्ट का डुअल पोस्टिंग फीचर यूज़ करेंगे और वहाँ से भी जो है एयरबीएनबी जो है वो fifteen percent of the market उसको एक्वायर करने की कोशिश करेगी, ठीक है। उसके बाद इनका कंपटीशन जो है वो किस किस के साथ है। Now this slide would be a little bit not up to the mark क्योंकि ये अपडेटेड है। मैं आपको ओरिजिनल स्लाइड इनकी दिखाता हूँ, उसके अंदर आपको बेटर समझ में आएगी। So this is the original slide जिसके अंदर ये आपको बता रहे हैं कि ऊपर जो हैं जितने भी ये air bed breakfast, hotels dot com, ये ऑनलाइन जो है ना वो हैं, बट वो अफोर्डेबल ये हैं और ये दोनों जो हैं होटल्स डॉट कॉम और ये ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं और ये दोनों ऑफलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं, नीचे वाले एक्सपेंसिव के अंदर आते हैं। तो whenever you are going to present the competitors, तो उसके लिए एब्सिसा और वाई एक्सिस के ऊपर आप लोगों ने अफोर्डेबिलिटी और ऑनलाइन ऑफलाइन ट्रांजैक्शन इस चीज़ को रखना है और इस तरह से अपने जो है ना कोई भी आपका भी बिजनेस हो उसको कंपटीशन आप लोग इसी तरह से देखा करें। वैसे देखिए the original pitch deck was extremely boring, And although it was also fairly simple, but the updated version जो अब लोगों ने उनको देखकर खुद से बनाया, कंटेंट वही है, तो आप इसको देख लीजिए। तो competitive advantage, what is the U S P of your client's business, उसके अंदर आप बताओगे भाई we are the first in the market, इससे पहले कोई भी नहीं है। होस्ट जो है उसको इंसेंटिव मिलेगा, आपने लिस्ट एक दफ़ा करना है, उसके बाद ज़रूरत ही नहीं है, आपके प्रोफाइल्स बन जाती हैं, आपकी ऐप बहुत ही ईजी टू यूज़ है, वगैरह वगैरह। ये आपके जो यू एस पी जितने भी हैं वो आप इस तरह तस्वीरें डालकर नीचे छोटी छोटी हेडिंग्स देकर अपना यू एस पी को प्रेजेंट कीजिए। And look at how the colour psychology is working in this slides. उसके बाद फाइनली आप बताते हो कि हमारी टीम में कौन कौन से तीन चार मेजर लीड हैं, वो आपने बता दी। उसके बाद if you got any press highlights, किसी ने अगर मैशेबल वेब वेयर जैसे नवाए वक्त अखबार जहाँ इन्होंने आपको मेंशन किया है, then you should be mentioning that as well. उसके बाद यूजर्स के टेस्टिमोनियल के जो आपके एग्जिस्टिंग यूजर्स हैं, जो जिनको आपने ऑलरेडी सेल्स किया है, वो आपके बारे में क्या कह रहे हैं। And if there is one credible celebrity that is has already used your service, तो आपकी क्रेडिबिलिटी और ज़्यादा बढ़ जाती है। Then finally कि we financials को डिस्कस करेंगे। We are looking for twelve month financing to reach eighty thousand transaction on airbed and breakfast. वो ये कह रहे हैं कि भाई हमें पैसे अब आपसे चाहिए कितने। That is the final call to action, the C T A that we are talking about, कि वो इतने पैसे जो है ना हमें आपसे चाहिए, वो आप इस स्लाइड के अंदर फाइनली उन लोगों से डिस्कस करोगे। So this is how a pitch deck is crafted. This is pretty simple. वही बारह से तेरह स्लाइड है, ना इससे ज़्यादा है ना इससे कम है। अब मैं आप लोगों को बोनस टिप दूंगा कि आप लोगों का हाई कंपटीशन है तो उसको आप कम किस तरह से कर सकते हो। तो भाई मैं आ गया हूं वापस अपनी फाइवर डॉट कॉम के ऊपर। बात यह है, क्या जो आप करते हो, जितनी भी पिच आप करते हो, क्या वो सिर्फ और सिर्फ बिजनेसेस के लिए नहीं, एक बहुत बड़ा बिजनेस है जिसके लिए फंड रेजिंग चाहिए होती है। जैसे आप देख लीजिए धर्मा प्रोडक्शन है करण जौहर की, फिल्में बनाते हैं वो लोग, ठीक है। तो फिल्म के ऊपर भाई फिल्म का पिच डेक बहुत हाई इन डिमांड है और it is low in competition. आप लोग देखिएगा कि फिल्म पिच डेक को हम यहाँ चेक करते हैं, four hundred sixty eight and people have got the orders, ठीक है। और इसी तरह से हम इसको अपवर्क पे भी चेक करेंगे तो आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ हंड्रेड सेलर्स मिलेंगे and look at the number of orders that these people are getting. अब आप देखो एक मूवी जो कि अगर हम पाकिस्तानी या इंडियन रुपीस में बात करें पाँच सौ करोड़ में बनती है, अगर उसके लिए इतनी बजटिंग करते हैं लोग, एंड प्रीटी श्योर कि बॉलीवुड के लोग भी और हॉलीवुड के लोग दोनों यहाँ पर आते होंगे, उन्हीं लोगों को फंड रेजिंग करनी होती है ना, ठीक है। तो पाँच सौ करोड़ अगर किसी बंदे ने फंड रेजिंग करनी है तो आपको वो hundred dollar, two hundred dollar, three hundred dollar देते हुए उन लोगों को मौत पड़ेगी।
अब आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ अपनी क्राफ्ट के ऊपर वर्क करना है कि यार मेहनत करो और इस चीज़ के अंदर जो है ना आप लोग जाओ और छा जाओ। अब आप लोग ये सोच रहे हो कि इसकी PowerPoint की डिज़ाइनिंग हमें नहीं आती, तो मैं आपको पिच डेक का एडिटेबल वर्जन दे सकता हूँ अगर आप इस मेरी इस वीडियो के नीचे हंड्रेड कमेंट्स करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सो हंड्रेड कमेंट होंगे तो आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक आ जाएगा जिसके अंदर एक पिच डेक का एडिटेबल वर्जन होगा। So until next time, do take good care of yourself. Thank you very much.